चलिए दोस्तों, आज हम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और सिर्फ पानी में कुछ चीज़ों को घोल के बहुत बढ़िया सा टेस्टी सा नाश्ता बनाएंगे और बहुत ज़्यादा ये ऊपर से एकदम क्रिस्पी बनता है और अंदर से एकदम सॉफ्ट बनता है। बच्चों को आप लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। इसके लिए एक कटोरी पानी लेंगे एक बड़े से बॉयल में यानी बाउल में, और चुटकी भर इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, साबुत जीरा डालेंगे, दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और मैंने ये ना लाल मिर्च, इसकी जगह आप चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं, कुटी हुई लाल मिर्च डाल सकते हैं। और ये थोड़ी सी जो लाल मिर्चें हो जाती हैं घर में, वो दो लाल मिर्च काट के डालिए, इससे नाश्ता देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा और टेस्ट भी आएगा। एक चम्मच मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट डाला है इसमें। नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे, यानी आधा चम्मच नमक आप इसमें डाल सकते हैं। आधा चम्मच धनिया पाउडर डाला है, गरम मसाला भी डाल सकते हैं। एक कटा हुआ प्याज डालिए इसमें। एक कटा हुआ हम इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे और टमाटर के बीज को मैंने बिल्कुल अलग कर लिया है, तो बीज ना डालिएगा। बारीक कटी हुई इसमें हम शिमला मिर्च डालेंगे। शिमला मिर्च को आप स्किप भी कर सकते हैं, चाहे तो डालें चाहे ना डालें। एक बड़े साइज का आलू को कद्दूकस करके लेंगे। आलू को दो तीन बार अच्छे से वॉश करके फिर निचोड़ के ले लेंगे। काफ़ी सारा धनिया डालेंगे, आधा इसमें हम नींबू निचोड़ेंगे और जो नींबू की छोटे छोटे से बीज गिर गए हैं ये हम निकाल लेंगे, जिससे कि नाश्ता कड़वा नहीं हुए। तो इसे मैं फटाफट से नींबू निचोड़ के ये बीज भी निकाल लेती हूँ। दोस्तों, देखने के बाद अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। पहली बार चैनल पर आए तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए बीज मैंने निकाल लिए हैं, तो इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार पानी में। और पानी पानी का मेजरमेंट आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। इस कटोरी से हमने पानी लिया है ना, उसी कटोरी से हम आधा कटोरी गेहूं का आटा लेंगे और आधा ही कटोरी हम इसमें सूजी लेंगे। सूजी आप मोटी या पतली कोई भी ले सकते हैं। और इन सबको एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। भी देखिए आपको दोस्तों इस नाश्ते में कुछ भी बाहर से नहीं लाना है। आप चाहें तो इसे सिर्फ आलू और प्याज से भी बना सकते हैं इस नाश्ते को। सब्जियां नहीं है, टमाटर वगैरह नहीं है, तो भी आप सिर्फ आलू और प्याज से बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होता है। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो चलिए इसे पाँच मिनट के लिए सूजी को फूलने के लिए रखते हैं। पाँच मिनट बाद देखिए सूजी अच्छे से फूल गई है। तो एक बार फिर से हम थोड़ा सा इसे चलाएंगे और उसके बाद इसे और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसमें लगाएंगे एक तड़का। इसके लिए मैंने दो चम्मच तेल लिया है छोटे और ये आधा चम्मच साबुत जीरा लिया, आधा चम्मच मैंने इसमें राई ली है और थोड़े से हम इसमें करी लीव्स डाल देंगे और इसमें तड़का लगा देंगे। तड़का लगाने से नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और उसका टेस्ट एकदम चेंज हो जाता है, बहुत बढ़िया लगता है। तो ज़रूर लगाइएगा तड़का। बिना तड़के के भी बना सकते हैं, लेकिन तड़का लगाएंगे तो ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो चलिए इस नाश्ते को हम फ्राई कर सकते हैं। आप चाहे तो इसे भाप में भी बना सकते हैं दो चम्मच तेल से, लेकिन मैं इसे फ्राई कर रही हूँ क्योंकि बच्चों को फ्राई चीज़ें अच्छी लगती हैं और बारिश का मौसम है तो ज़्यादा टेस्टी आता है। तो एक चमचा बड़ा वाला भर के डालेंगे और थोड़ा सा इसे फैला लेंगे और ऊपर से थोड़ा थोड़ा सा तेल डाल देंगे, जिससे कि एक साइड से सिकी रहा है और दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक जाए, बिल्कुल भी चिपकता नहीं है और बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनके तैयार होता है। घर में सबको पसंद आएगा और ये आटे से बना है तो बहुत हेल्दी भी है ये। तो आप बनाइए, खिलाइए बच्चों को, लंच बॉक्स में दीजिए, पूरा लंच खत्म करके आएंगे।
तो इस तरीके से हम दोनों तरफ़ से ना इसे उलटते पलटते अच्छे से सेक लेंगे और गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, हाई नहीं करेंगे। और देखिए गोल्डन फ्राई हो गया ये, कितना देखने में कितना टेम्पटिंग सा और सुंदर लग रहा है और इतना ही ज़्यादा ये टेस्टी होता है खाने में। तो ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, घर में सबको पसंद आएगा। बिना चटनी के, बिना सॉस के भी आप इसे खा सकते हैं इस नाश्ते को। और मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ आपको। अंदर से भी देखिए एकदम बढ़िया सा पक्के तैयार हुआ है। तो ज़रूर बनाइएगा और पसंद आया तो लाइक।